हे गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। तो यार आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप ये GSM Arena जैसी ये मोबाइल स्पेसिफिकेशन की वेबसाइट खुद से आप कैसे बना सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। और साथ ही साथ ये GSM Arena जैसी वेबसाइट बनाकर कैसे आप महीने के लाखों रुपए एफिलिएट मार्केट की मदद से आप कमा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल डिटेल में बताऊंगा कैसे आप ये GSM Arena जैसी वेबसाइट आप खुद से बिल्कुल फ्री में कैसे आप बना सकते हैं और ऐसी वेबसाइट बना के कैसे आप महीने के लाखों रुपए एफिलिएट मार्केट की मदद से आप कमा सकते हैं। तो गाइस ऐसी वेबसाइट बनाना लिटरली बहुत ही ज़्यादा आसान है। कुछ ही मिनट के अंदर आप इस प्रकार से वेबसाइट आप खुद से बिल्कुल फ्री में आप बना पाएंगे। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, भैया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो कर लो ऐसी ढेर सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। तो GSM Arena जैसी वेबसाइट बनाने के लिए सबसे पहले आपको डोमेन और होस्टिंग बाय करना पड़ेगा। वो सब मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। उस वीडियो में मैंने बता रखा कैसे आपको डोमेन और होस्टिंग बाय करना होता है। तो डोमेन और होस्टिंग बाय करने के बाद आपको अपनी वेबसाइट पे वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना होता है। उसी वीडियो में आपको सारा कुछ दिख जाएगा कैसे आपको वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है। तो आपकी वेबसाइट में वर्डप्रेस को इंस्टॉल करने के बाद आपको आपकी वेबसाइट के वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में आना है। तो सबसे पहले मैं आपको अपनी वेबसाइट दिखा देता हूँ। भैया ये है मेरी वेबसाइट, देख लो अभी वेबसाइट में कुछ भी नहीं है, अभी वेबसाइट पूरी ब्लैंक है, कुछ भी अभी वेबसाइट में मैंने अभी नहीं डाला है। तो हम वापस से आ जाते हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में। तो अब सबसे पहले हमें अपनी वेबसाइट में एक थीम को करना होगा इंस्टॉल। थीम को इंस्टॉल करने के लिए आपको सिंपली जाना होगा अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में। वहाँ पर आप अपीयरेंस का ऑप्शन देख सकते हैं। अपीयरेंस में जाने के बाद यहाँ पर थीम्स का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करना है थीम्स पर। तो थीम्स पर क्लिक करने के बाद ऊपर आप ये ऑप्शन देख सकते हैं ऐड न्यू थीम, इस पर क्लिक करना है आपको। Then you have to search the theme. Theme का नाम है एस्ट्रा, आपको ये एस्ट्रा थीम सर्च करना है। Then आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे। Then install करने के बाद आपको एक्टिवेट कर लेना है। तो एस्ट्रा थीम को हमने कर लिया है इंस्टॉल और हमने एक्टिवेट भी कर लिया है। अब मैं दोबारा से आपको एक बार रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ कैसी दिख रही है हमारी वेबसाइट। देख लो अभी भी कुछ भी नहीं है वेबसाइट में, अभी तक हमने कुछ भी डाला नहीं है। तो यहाँ पे थीम इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम वापस से आते हैं अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में। अब यहाँ पर आपको एक प्लगइन को करना होगा इंस्टॉल। प्लगइन को इंस्टॉल करने के लिए सिंपली आपको डैशबोर्ड में आना है, वहाँ पर आपको प्लगइन का ऑप्शन दिखाई देगा, वहाँ पर आपको क्लिक करना है ऐड न्यू प्लगइन पर और यहाँ पर आपको सर्च करना है प्लगइन। प्लगइन का नाम है एलिमेंटर। ये जो एलिमेंटर प्लगइन है इसको आपको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लेना है। तो गाइस एलिमेंटर का प्लगइन इंस्टॉल करने के बाद आपको एलिमेंटर का प्रो वर्जन भी आपको इंस्टॉल करना होगा। तो अगर आप ये जानना चाहते हैं कि एलिमेंटर का प्रो वर्जन आप फ्री में कैसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं, आप मुझे कमेंट्स में बता देना, मैं आपको वीडियो बना के दिखा दूंगा भैया कि कैसे आप फ्री में एलिमेंटर का प्रो वर्जन आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो कमेंट्स में मुझे बता देना अगर आपको एलिमेंटर का प्रो वर्जन की रिक्वायरमेंट होगी, मैं उस पर वीडियो बना के आप लोगों को दिखा दूंगा। तो आपको एलिमेंटर और एलिमेंटर प्रो ये दोनों प्लगइन आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो अब आपको एक और प्लगइन को करना होगा इंस्टॉल। सिंपली प्लगइन्स पे जाओ, ऐड न्यू प्लगइन पे क्लिक करो और यहाँ पे प्लगइन कर लो सर्च। आपको सिंपली सर्च करना है ACF यानी कि advance custom fields, ACF search करो, पहला जो प्लगइन आ रहा है WP engine का, सिंपली इसको कर लो इंस्टॉल। इंस्टॉल कर लेने के बाद इसको एक्टिवेट कर लेना है आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने ये तीन प्लगइन इंस्टॉल कर लिए, एलिमेंटर, एलिमेंटर प्रो और ये ACF। और अब आपको एक और प्लगइन को करना होगा इंस्टॉल। तो सिंपली आपको प्लगइन में जाके सर्च करना है Ajax search, AJAX search lite. तो ये एजेक्स सर्च लाइट प्लगइन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। सिंपली इंस्टॉल now पे क्लिक करके इसको आपको एक्टिवेट कर लेना होगा। तो एजेक्स सर्च लाइट प्लगइन को भी हमने इंस्टॉल कर लिया है और एक्टिवेट भी कर लिया है। तो यहाँ पर हमने चार प्लगइन इंस्टॉल कर लिए हैं, एक तो Elementor, Elementor Pro, Ajax search lite और ACF यानी एडवांस कस्टम फील्ड्स। अब आपको एक और प्लगइन आपको इंस्टॉल करना होगा। प्लगइन का नाम है डिसेबल गुटेनबर्ग। तो ये पहला ही ये प्लगइन है जेफ स्टार का। सिंपली इसको इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लो डिसेबल गुटेनबर्ग प्लगइन को।